तो आज के हमारी इस ओन्लाइन क्लास में हम VVA Mac को पावर प्रोग्रामिंग कर रहे हैं और VVA Mac को प्रोग्रामिंग पर हम दूसरा अब्जेक्ट देख रहे हैं जैसे मैंने सुलाती क्लास में बताया था कि चार में अब्जेक्ट होते हैं अप्लिकेशन, वर्कबुक्स, शीट्स, एंग्ज त्य हमारा दूसरा है सीट्स के बारे पर रहें लास्ट क्लास में आपको बताया कि किसी सीट को हम कैसे अड करेंगे कैसे रिंएण करेंगे, कैसे आइड करेंगे, कैसे अनाइड करेंगे और किस तरीके से हम प्रोडेक्ट करेंगे वगर हमने last classes की बताया था sheet के उपर कैसे event करेंगे अब यहाँ पर हम बात कर रहे हैं उसे लेटर एक officially project की यसे के अमने workbook के बताया था किस तरह से automatically workbook हमार create हुआ है यह तो project है project जो है आपके इसमे बेसिकली मुझे एक सॉफ्टर से डेटा डाउनलोड करना है तो उस सॉफ्टर को मुझे 12 फाइले और 305 सीट बना के देना है जैसे कि मैंने यहां पर यहां पर 2018 है यह 2019 है इसी के लिए लेते हैं इस 2019 के फोल्डर में 12 फाइले को क्रियेट करना 12 एक्सल फाइले क्रियेट करना सबस्क्राइब तरह पर जैन टू देसंबर मुझे 12 फाइल बनानी है जो कि जैन टू देसंबर कैसे बनाएंगे और इसके लिए लिए लिखते हैं तो यहां पर यह से बताया हमने लिखेंगे workbooks.add और उसका नेम होना चाहिए जैन पर मार्च इस तरह से तो workbooks.add और इसी में हम कर देते हैं .save किस लोकेशन में तो हमने बुला कि मुझे दीड्राइब के 2019 के अंदर शेव करना है किस नाम से तो पहला फाइल है तो और हमें जो है जैन के नाम से यहां पर होगा जैन.xlsx तो इस अब फाइल क्रियेट हो गया इस फाइल के अंदर में मुझे जैन है तो जैसे बाराव फाइल क्रियेट कर लो तो बाराव वार लिखना पड़ेगा और जहां पर जैन है वहां पर करना पड़ेगा कि मैन्यूल बता रहा हूं हरा कि ऐसा करेंगे नहीं तो इस तो इसने काशी दिक्कत हो जाएगी ना तो हम क्या करते हैं कि इसको डिलीट करते हैं हमारे पास एक लूप नाम लूप होता है फोर लूप यहां पर लिख सब्सक्राइब कि फोर आई लेकिन हमेशा जन्वरी का फाइल ही बनाएगा प्रॉलम यहां पर देख लिए हमेशा हमेशा जो है जन्वरी का फाइल ही करेंगे प्रॉलम यहां पर यह तो बेसिकली यह आई क्या होता है काउंटर होता है ठीक है इस पे पहले बार में वान दूसरे बार में तू तूसरे बार थी चौतर राण चाहर इस तरह से नंबर से तो मैं अब मुझे जैंग चाहिए तो जैसे मैंने इसमें एवाई एम डी करके दो लिया था उसी तरह से मैं यहां पर फाइल नेम एफन एक्वल टू हमारे पस फॉर्मूला होता है मंध नेम और मंध नेम में हमने आई को लिया और कॉमा टू कर दो अभी क्या करेगा कि इम आई क्या होगा वान होगा इस वान को यहां पर करेंगा पिसमें जैन तो मैं यहां पर देखिए आपके साथ मैं कॉन करता हूं और यहां पर एफन और फी इसको एंट परसेंट लिए तो यह क्या करेगा बारा फाइल बनाया क्या आप हर फाइल बन रही है तो मुझे इसको क्लोज भी करना है तो यहां पर एक्टीव और वो दॉट क्लोज इक्वल क्लोज अब देखिए कैसे होता है अब मैं इसको एके करके एक्ट करके रण करता हूं ताकि आप समझेंगे कि आपके होता है कैसे कि अगरेगा अभी एक्ट आप इस एक क्या है आई इकोल टुवन दीकर आपको डिसे इसने विलेबल है ऐसे आपको आई भी विलेबल हुआ तो यहां पर आएक व्यक्वल टुवन यहां देखिए लग वां तो मंत नेंब को वां मिला तो एक और एक्ट प्रेश्ट करता हो तो month name क्या हो गया convert होके jan हो गया यहां पर देखिए 2018 and fn क्या हो गया jan यह तीनों मिलके क्या हो गया d slash 2019 slash jan.xls और यह फाइल आपकी create हो गया देखें यहां देखें आगे नहीं जैन हो और फिर फाइल को इसने close कर दिया इस फाइल को देखेंगे effect करता हूं वापस close कर देखेंगे हलो सर हम बलिए recording की permission देजिए इसको चाहिए recording की permission शरत बोल रहा हूं सर तो यहां पर देखिए कि यहां पर i1 हो मैं एक बार सी effect करूंगा तो एक नेक्स चेक करेगा कि आई जो है इकल टू वन है क्या एक वन बारा से बड़ा है नहीं बड़ा है तो फिर वापस एक फोड को बेज देगा फिर वापस को बेज देगा फोर अब देखिए आई क्या हो गया आई एक्वल टू टू हो गया अब यहां पर मंत ने इनको टू मिला तो मंत ने क्या कर दिया आपके सामने अब यहां पर क्या होगा फैब डॉट एक्षलस क्रियेट हो और इसी कंट्रिवेंस को बारा बार लेके जाएगा समय मैं आया सबको किसी को डाउट यहां देखिए बाराव तो मुझे क्या करने ते बाराव फाइल और तीन सो पैसर शीट मतलब कि मुझे टोटल तीन सो पैसर शीट चाहिए लेकिन बाराव फाइलों के अंदर वह अरहीन चाहिए जनवरी में 31 शीट है तो 31 फाइल होने चाहिए फरवरी में 28 शीट है तो 28 फाइल होने चाहिए तो तीन सो पैसर शीट को मुझे बाराव फाइलों के अंदर में कंजिब्यूट करना है उसके नबर ओफ डेस की साब हम बारा फाइल कैसे बनाएंगे आपको समझना आ गया है इसमें आपको लो हमने यहां पर फोर डूप टर इस्तिमाल क्यों किया और हमने एह हमारा आई क्या है मंत नेंग क्या कर रहा है और लोप कर रहा है है यहां पर यहां पर यू पर यूब कहां पर यूज़ किया है मतलब यह जो next कि आपने एक मैक्रो बनाया से यहां पर अब आपको क्या है कि आर इकोल टू आर प्लस वन किया कि आपको दस बार कोपी पेस्ट करना पड़ेगा तो आप दस बार कोपी पेस्ट ना करें इसके लिए लूप लगा लें कि फोर आई इकोल टू चले वन टू टेन यहां कि आपकोल टू आर प्लस वन करें और फिर नेट्स यह क्या करेगा कि इस कोड को दस बार अन करेगा तो आई का क्या रोल है तो आई का क्या रोल है तो यहां पर इसको दस बार करेंगा तो कितना बार चल चुका है इसका हिसाब कैसे हो इसका हिसाब करता है वह क्या करता है कि अपने उपर आई के ऊपर एक वैलू छोड़ देता है अ ठीक है और आई क्या करता है उस बहलन को करता है नैसे क्या है चेक करना कि आई ने कितनी वैलू कारी की अगर करी की वैलू उसके मैक्समम वैलू से जधा है तो लूप को ख़ता है बंद कर देता है, खतन कर देता है, समझ गया है? यह जो की अश्चेंशन नहीं है, डेकि FN, FN क्या है? एक वेरेबल है, कोड है, कोड का पार्ट है को इसको इनवर्ट कमा से बहार रखना हो, तो बहार रखने क्या किया? हमने ज्वाइन फस्लेट्टी का इस्तिमाल किया, हमने इसको ज्वाइन कर दिया FN साथ, फिर जो प्रगा जी यह सर्म में कोई डाउट नहीं है तो इस कोड में आपको एडिट करना है क्या एडिट करना है कि मुझे हर फाइल में उसके इस सीट करना है जिसकी जन्वरी का क्रिएट हुआ हमें लिखना है शीट डॉट है और अधन में क्या बनाता काउंट काना काउंट कितने तो हमें 31 ठीक है लेकिन प्रॉला में कि जब सीट क्रियेट होता है तो क्या होता है अ तीन ठीक होता है जिखना उन तो 30 रोल मैंना स्टीट करना पड़ेगा थांतों 30 होगा और फिर हर शीट का नाम आपको शीट्स ड़ॉट्नीट पाइंग शीट्स में फ़ण वान डार्ट नीन एकवल टू वान टू तरी पोर फाइब करना अब इसको आपने अभी तक के बीवी स्किल्स को अपना ये और मुझे हर फाइल के अंदर जो क्रीट हुई है उसके अंदर उसके मंद की हिसाब से अब इसके नम्बर ऑफ शीट को एड करें उसका शीट 28 है तो 28 होना चाहिए पोडल अगर 30 है तो 30 है 30 है 30 होना चाहिए और हर शीट का नाम उसके सिक्वेंस नहीं जोना चाहिए जहां पे आ वान वान टू त्री इस तरह से होना चाहिए इस तरह से कप्षिस पार गठाएश पर चमान चाहिए तो ग्रॉलम समय आ गया इस जी परकाद जी अंसरत जी बागी और क्या करना आपको यह सब्सक्राइब तो मैं आदा का मता दिया मैं फाइल क्रिएट करके सेट करना हमने आपको सुझा दिया अम आपको लूप भी समझा दिये मोटा मोटी लूप तो बड़ा है बड़ हमने आपको इतना समझा दिया कि आप इसमें यूज कर सेटोएं आप जो है मुझे इस मैक्रो को इस मैक्रो को मैं फेच पर बेज देता हूं मैं दो और वार्स पी बेता हुआ है अगी कि आगी कर दी और रिक्वार्डिंग भी अगी ताइवे सब्सक्राइब होगी और पूरे दिल की रिकॉर्ड़ी एक पार ने जाहेंगे तो प्रिंस भी जाएगा ठीके सुर्ड ठीके तो मिलते हैं अगली क्लास में लेकिये आपके प्रोजेक्टेक्टेशन आपके प्रोजेक्टेक्टेशन तो आप मुझे उसका कोट बेचिएगा अगल प्रोजेक्टेशन वाट सब्सक्राइगा अब रहाँ कोट डर्रा अब रहाँ आपके क्सटेशन इसका आपके सब्सक्राइगा ने प्रोजेएगा प्रोजेशन वह कुछ बच्च बच्चेशन तो आपस आ जाया है, कमाई मोंगा तो नुनका वी बेजना तो टॉटिक स्टार्ट होना था तुमुझे करके बेजिये और अभी हो सिकत अभी बेजी के अधी गंदे तक हुँ में आपको रिपलाई करना के लिए तो नुनका वेजना तो गल बेज जिएगा लेकि जरूर बेज जिएगा तो कि आपका प्राहला उंबर का है तो गलत मना तो गलती बेजिएगा तो आप लोग में मुरुगा ने मनाओंगा ऐसे भी सावन चलना है तो अधिए